नमस्कार आप देख रहे हो गोल्डम 20 तो चलिए सुरू करते हो जानते हैं आज की कुछ तासा मुक्य समाचार की बड़ी खबरे जो आप सभी के काम की हैं जिया दोस्तों अब मोधी सरकार आम आदमी के लिए कुछ बड़े कदम उठाने वाले हैं जिसको लेकर यहाँ पर एक बड़ी खबर सामने आ रही है उसे के साथ में यहाँ पर बैंकों की और से बड़ी खबर सामने आ रही है जिया दोस्तों आपको बता दे कि बैंकों ने य सब्सक्राइब के बटन को दबा दीजिए उसी के साथ मैं अगर आप भी हमारी वीडियो को सबसे पहले प्राप्त करना चाहते हैं तो बैल के आइकन को भी दबा दीजिए चले तो रुक करते हैं खबरों की और तो यहां पर प्यास टमाटर के बाद लसुन निकाली जान जादा उत्पादन फिर भी उचले दाम जहां दोस्तो प्यास और टमाटर की महंगाई पर अब लसुन का तड़का भी लग चुका है पिछले एक महिन में लसुन के दाम में तक्रीमन 40 फिसदी का उचल देखने को मिला है जबकि देश में इस साल लसुन का उत्पादन पिछले साल के मताबिक 30 फिसदी अधिक रहा है देश की राज़दानी दिल्ली की बात करे तो सोमवा को लसुन के दाम 200 रुपे प्रती किलो बिकरा था वही राजस्तान के कोटा में अच्छी क्वालिटी के लसुन का थोक बाव 17,000 रुपे प्रती किंटल यानि की 116 रुपे प्रती किलो था वही नीमज के एक कारोबारी ने बताया कि बीते एक महीने में लसुन के दामों में 5000 रुपे प्रती किंटल का इजफा हुआ है गोहिल ने बताया कि हाली में हुई बारी बारी से खेतों में पानी बरा हुआ है और इसी के वज़े से लसुन की कीमतों में उच्छाल देखने को मिल रहा है चले दो बढ़ते हमारी अगली बड़ी खबर की और तो दोस्तो याप मदर डेरी ने प्लास्टिक से बचने के लिए 4 रुपे सस्ता किया टोकन वाला दूद जिया दोस्तों दूद शेतर की प्रमो कमपनी यानि की मदर डेरी ने कहा है कि प्लास्टिक के इस्तमाल को कम करने के लिए टोकन वाले दूद को पैकेज दूद की तुलना में 4 रुपे प्रती लीटर कम लागत पर उबलब्द करवाये जाएगा और उसे के साथ में टोकन वाले दूद की बिकरी बढ़ाने के लिए अतरिक कदम भी उठाए जा रहा है वही कमपनी की और से जारी बयान में कहा गया कि वरतमान में 900 बूत के माद्यम से और सतन 6 लाक लिटर दूद बेचा जा रहा है ठीक है तो बड़ते हैं हमारी अगली बड़ी खबर की और तो यहाँ पर डिमांड सुस्ती टीवी कमपनियों ने 30% तक गड़ा दाम जिया दूस्तो फेस्टिव सीजन में सुस्ती डिमांड से डिपटने के लिए टेलिविजन कमपनियों ने किमतों में अब तक की सबसे ब बड़ी खबर की और तो यहाँ पर आदार से पान लिंक नहीं किया तो परिशान नहों सरकार ने दी यह बड़ी रहात जिया दोस्तो अगर आपने अभी तक आदार कार्ड और पैन कार्ड को लिंक नहीं करवाए तो बिल्कुल भी परिशान नहों दरसल सरकार की तरफ से प और पैन कार्ड को लिंक करवाने के लिए डैडलाइंग को आगे बढ़ा दिया है पहले आखरी तारिक 30 सितम्ब 2019 थी लेकिन अब 31 दिसम्ब 2019 तक कर दी है ओके तो बढ़ते हमारी अगली बड़ी ख़बर की बारे में तो यहां पर फैस्टी सीजन में समय रहते एटीम से निक किंग सेक्टर में भी कई बदला होने जा रहे लेकिन इन सब के बीच में आपके लिए एक बड़ी खबर बैंक की तरब से निकल करा रही है आपको बता दे के अक्टुमबर में 11 दिन बैंकों के काम काउज नहीं होगे इसी महीने दसेरे और दिवाली जैसे बड़े त्योह है कि आप फाइनेंशियल प्लानिंग अभी से कर ले ताकि त्योहर के समय कोई परेशानी नहों तो यहां पर अक्टुमबर मैंने में कितनी चुटी आने वाले उसकी यहां पर आप लेश्ट देखे सकते हो पहला है दो अक्टुमबर गांधी जैनती है उस दिन दो 6 अक्ट को देसर नहीं सकते हैं उसके बारा क्टुमबर को मैने माईने कर दूसर सनी वार रहा है फीर तेरह क्टुमबर को वालमिकी जैनित MAY 6 सनी वार इसके बाद नाभी ही है पर आपका कोई काम हो जल से जल निप्टा ले ठीक है तो बढ़ते हैं अगली बड़ी ख़बर के और तो यहां पर करोडो क्रेडिट कार्ड यूजर के लिए बुरी खबर आज से बदल गया ये बड़ा नियम जिया दोस्तों अगर आप भी किसी भी बैंक का क्रेडिट कार्ड यूज़ करते हो तो आज से एक बड़ा बदला होने जा रहा है इसका असर सबी बैंकों के करोडो क्रेडिट कार्ड दारकों पर पढ़ने वाला है पेट्रोल और डीजल का भुगतन क्रेडिट कार्ड से करने पर मिलने वाली छूट अब नहीं मिलेगी यहां दोस्ता आपको बता दे के एक अक्टूमबर 2019 के बाद तेल कंपनियों की तरफ से क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करने पर मिलने वाली छूट बंद कर दी कही है वहीं आपको बता दे के कैस बेक सुईदा नोट बंदी के बाद डीजिटल ट्रांजेक्शन को बढ़ावा देने के लिए सरकार की तरफ से सुरू की गई थी ओके तो बड़ते हैं हमारी अगली बड़ी खबर के बारे में तो यहाँ पर कॉर्परेट के बाद अब मीडल क्लास की बारी दिवाली से पहले इंकम टेक्स में चूट की मिल सकती है बड़ी सौगात जियां दोस्तों अर्थविवस्ता की दीमेपड़ती रफतार को रोकने के लिए मोधी सरकार बीते कुछ वक्त से लगातार कई बड़े कदम उठा रही है हाली में सरकार ने कॉर्परेट टेक्स के दरों में कटोती कर भारती उद्यों को बड़ी राहत दे दी थी और इस फैसले को हर तरफ से तारीफे भी मिल रही थी अब ऐसी खबर आ रही है कि सरकार पर्षनल इंकम टेक्स रिटनर में भी कुछ बड़े बदलाव करने जा रही है वही सरकारी सुतरों के हवाले से छपी खबरों के मताविक अधिकारी पुरातन इंकम टेक्स कानुनों को आसान करने और टेक्स दरों को तरग संगटन करने की दिसा में काम कर रही है वही डिरेक्ट टेक्स कोड यानि की डिटी सी के लिए बने टास्क फोर्स की सिफाईसों को ध्यान में रखते हुए एक रिपोर्ट त्यार की गई है जिसे 19 अगस को दाखिल किया जाएगा वही एक्सपर्ट को उमीद है कि टेक्स दरों को लेकर आखरी फैसले के बारे में दिवाली से पहले एलान किया जा सकता है सरकार को उमीद है कि इससे तुरण डिमांड बढ़ेगी और ग्रोथ को रफतार देने में मदद मिलेगी चले तो बढ़ते हमारी अगली बड़ी खबर के बारे में तो यहाँ पर मंगाई के साथ सुरू हुआ अक्टुमबर का महिना इतने रूपे बढ़ गए रसोई गैस सिलेंडर की कीमत जिया दोस्तों अक्टुमबर का महिना सुरू हो चुका है और ऐसे में पेट्रोल और डीजल के बाद अब सरकारी तेल कमपनियों ने गरेलू गैस सिलेंडर के दामों को भी बढ़ाने का फैसला कर दिया है अक्टुमबर महिने में पहले दिने कमपनिय की ओर से जारी किये गए नए रेट में करेलू रसोई गैस सिलेंडर के दामों में 15 रूपे बढ़ा दिये है ये लगातार दूसरा महिना है जब LPG के दामों में बढ़ातरी की है वही एक सितंबर को बीना सबसेडी वाला रसोई गैस के दाम 15.50 रूपे की बढ़ातरी की गई थी आला कि सरकार ने एक अक्टुमबर से गरेलू प्राकुरूतिक गैस के दाम में पिछले दो साल के दोरान पहली बार कटोती की है वहीं आपको बता दे कि सरकार की इस कदम से आटो फ्यूल के रूप में इस्तमाल होने वाले CNG और घरों में खाना पकाने के लिए इस्तमाल होने वाले पाइप नेचरल गैस यानि की पी एएंजी की किमते कम हो जाएगी ओके तो बढ़ते हैं हमारी अगली बड़ी खबर के बार में तो दोस्तो यहाँ पर 500 टन प्लास्टिक कच्रे से बनेगा 100 किलो मिटर लंबा हाइवे जिया दोस्तो केंदर सड़क परवियम एवं राजमांग मंत्री नितिन गड़करी ने सुमवर को यूपी गेट पर प्लास्टिक वेश्ट से बन्दरे सड़क का सिलान्यास किया दरसे केंदर सरका ने 2 अक्टुमबर से सिंगल यूज प्लास्टिक को बंद करने का एलन्द किया है और इसमें नेशनल हाइवे ओथरिटी ओफ इंडिया बड़ी भूमी का अदा करने जा रही है आपको बता दे कि इस साल अक्टुमबर के अंत तक 500 टन प्लास्टिक कच्रे से 100 किलोमीटर का हाईवे बनाने का लक्षे तै किया है वही एनेशाई ने एक सर्कूलन में कहा है कि प्लास्टिक वेश्ट से बनने वाली सड़क पर देखरे एक एनेशाई खूद ही करेगी इसकी साल में दो बार समिक्सा की जाएगी एक अनुमान के मुताबिक साथ टन प्लास्टिक कच्रे से 1 किलोमीटर लंबी सड़क बनाई जा सकती है चले तो बढ़ते हमारी अगली बड़ी खबर के बार में तो यहाँ पर सोने और चांदी में आई भारी गिरावट इस पार पर खरीदी की सला जियां दुस्तों त्यावरों पर सोना खरीने वालों के लिए एक बहुत ही अच्छी कबर निकल करा रही है हफदे के पहले दिन इस सोने और चांदी में गिरावट देखी गई है आपको बता दे के राश्टे राजदानी दिल्ली में 10 ग्राम सोने की कीमत में 240 रुपे की गिरावट आई है वह अगर चांदी की बात करे तो एक किलो ग्राम के अनुसार चांदी में 775 रुपे की गिरावट देखी गई है एक्सपर्ट के मताबिक अंतराश्टे मार्केट में कमजोर कीमतों की वज़े सोने की कीमतों में नर्मी आई है वह एक्सपर्ट का कहना है कि सोने में आज की गिरावट को खरीदारी का मौका समझना चाहिए उनका कहना है कि अमरीका और चिन के भी श्टेट वाप फिर से बढ़ता दिख रहा है इसके अलावा अमरीका और इरान के बीच भी राजनेतिक तनाव बना हुआ है वहीं अगर बात करें भारत के अलग-अलग सरों में सुने और चांदी के बावों के बार में चलिए तो यह थी आज की दिन बर की काम की बड़ी खबरे जो बिजनेस से जुड़ी हुई थी वहीं बात करें आज के अमारे सामने ग्यान के प्रशने की तो आज का अमारा प्रशने है कि दूर भी इनकी आविशकार किस ने किया था उनका नाम आपको नीचे कमेंट करके देना है और साथी में इस वीडियो को अपने दोस्तों और मित्रों के साथ सेर भी करना है उसी के साथ मैं आपको बता दे के सेजवाब देने वाले वीजिताओं को दिया जाएगा झाले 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 जाएगा